Hello everyone, welcome to amazing education centre. तो आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है अच्छे short notes बनाने के लिए 7 इंपॉर्टेंट टिप्स। इस वीडियो में आपको बताऊंगी क्योंकि बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स को ये प्रॉब्लम आती है कि short notes कैसे बनाएं और आइडियली short notes होते कैसे हैं। तो इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि short notes कैसे होते हैं या फिर आइडियली कैसे होने चाहिए आपके short notes और कैसे short notes आप बनाएंगे, क्योंकि लास्ट टाइम पे आप short notes में से ही रिवाइज़ कर पाएंगे स्टूडेंट्स। लास्ट टाइम में आप डिटेल नोट्स पे रिवाइज़ नहीं कर पाएंगे, ना ही आप रिलाई कर पाएंगे डिटेल नोट्स पे। तो आपको पूरी तरह से short notes ही रिवाइज़ करने हैं लास्ट टाइम के लिए। तो short notes बनाने बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए। बिना स्किप करे वीडियो पूरी देखिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना, बेल आइकन भी जरूर प्रेस कर देना ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो बिना टाइम वेस्ट किए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट तो आप short notes को शॉर्ट वह सीमित ही रखें। आपको उनको अननेसेसरी आपको उसमें बहुत ज़्यादा वर्ड्स नहीं लिख देने हैं, आपको उसको डिटेल नोट्स नहीं बनाना है, क्योंकि डिटेल नोट्स में आपके पास ऑलरेडी अवेलेबल है, बुक्स भी आपके डिटेल में अवेलेबल है, तो आपको उसको डिटेल में नहीं बनाना है, उनको सीमित वर्ड्स में ही लिखना है। ये आपके लिए फर्स्ट टिप होगी स्टूडेंट्स। सेकेंडली, आपके जो हर इंपॉर्टेंट टॉपिक को क्या लिखना है आपको सिक्वेंशियली मीन्स क्रमवार तरीके से नोट करना है। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि हम सिक्वेंशियली लिखें, जिससे कि हमारा फ्लो बन जाए लिखने में भी और याद करने में भी ईजिली लर्न हो जाए। आपको ये गलती नहीं करनी है कि आपने एक टॉपिक लिखा, मेन हेडिंग्स आपकी कहीं और है, सब मेन हेडिंग्स कहीं और है, कोई टॉपिक आपका बीच में छूटा हुआ है, या फिर आपने सेकंड टॉपिक स्टार्ट कर दिया, फिर थर्ड टॉपिक स्टार्ट कर दिया, सेकंड टॉपिक आपका कंप्लीट नहीं है, तो ये गलती आपको नहीं करनी है। जो टॉपिक आप लिख रहे हैं वो कंप्लीट करिए, then आप नेक्स्ट टॉपिक पर मूव ऑन कीजिए। और जो टॉपिक लिख रहे हैं उसकी मेन हेडिंग्स के साथ सब मेन हेडिंग्स जरूर लिखें। It means उस टॉपिक को वहीं पे कंप्लीट कर ले स्टूडेंट्स। थर्ड जो आपके लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा, टिप होगी, वो ये है कि बुक में ही दी गई महत्वपूर्ण जानकारी मीन्स इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ही नोट करें। आप उसमें सारी चीज़ें ना नोट करें, पूरी बुक आपको नहीं छाप देनी है, सिर्फ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ही उसमें नोट करें, मेन मेन कीवर्ड्स उसमें नोट करें, ताकि आपको पूरी स्टेटमेंट एग्जाम में याद आ जाए कीवर्ड से। तो मेन मेन कीवर्ड्स ही short notes में लिखे जाते हैं। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट टिप होगी वो आपके लिए फोर्थ टिप होगी, वो होगी कि चार्ट्स, डायग्राम एंड टेबल का उपयोग करें, कम से कम टेक्स्ट लिखें। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि हम टेक्स्ट का इस्तेमाल कम करें, डायग्राम्स, चार्ट्स या फिर टेबल ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें अपने short notes में, क्योंकि हमारी आईज एंड हमारा माइंड जल्दी कैच कर लेता है चार्ट्स, डायग्राम या फिर टेबल्स को as compare to text. Text हमें जल्दी से याद नहीं हो पाता है, लेकिन चार्ट्स हम जल्दी याद कर लेते हैं। यदि हम डायग्राम बना करके आएंगे तो उससे रिप्रेजेंटेशन भी काफ़ी अच्छी हो जाती है हमारी एग्ज़ाम में और काफ़ी अच्छे से हमें याद हो जाता है और उसके बारे में हम थ्योरी भी लिख सकते हैं एग्जाम में डिटेल में। तो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल ये टिप होगी आप सभी स्टूडेंट्स के लिए। नेक्स्ट जो आपके लिए फिफ्थ नंबर की टिप होगी वो होगी कि नोट्स को सरल भाषा में सरल भाषा का उपयोग करें नोट्स में। मीन्स आपको सिंपल लैंग्वेज में short notes बनाने हैं, आपको बहुत ज़्यादा टिपिकल वर्ड्स उसमें नहीं डाल देना है जो आपको लर्न करने में भी ईजी ना हो और आपको लिखने में भी फ्लो ना बन पाए। तो सिंपल लैंग्वेज में नोट्स बनाइए ताकि आपको ईजिली लर्न भी हो जाए और आपका फ्लो भी बना रहे और आप एग्जाम में अच्छे से रिप्रेजेंट कर पाए, ज़्यादा से ज़्यादा वर्ड्स में आप एग्जाम में लिख पाए अपने short notes को याद करने के बाद। नेक्स्ट आपकी 6th number की टिप होगी वो ये है कि नोट्स हमेशा एक नोटबुक में ही एकत्रित करके रखें और उन्हें कंपाइल कर लें। मीन्स आपका ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने A4 size की शीट पे नोट्स बनाए हैं और आपका एक पेज कहीं है, एक पेज कहीं है और आप एग्जाम टाइम में उनको ढूंढ रहे हो या फिर आपको मिल नहीं रही है, तो ये गलती भी आपको नहीं करनी। उसको आपको पहले से ही कंपाइल करके रखना है या फिर आप एक नोटबुक में ही short notes बनाएं ताकि आपको कंपाइल करने की प्रॉब्लम ना आए और वो एक जगह ही हो और जब आपके एग्ज़ाम पास हो तो आप अच्छे से उनको रिवाइज़ कर पाए। स्टूडेंट्स, आपको उन्हें कंपाइल करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। And last and 7th tip हो गया आपके लिए कि नोट को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए कलरफुल पेन या फिर हाईलाइटर्स का इस्तेमाल करें। कलरफुल पेन या फिर हाईलाइटर्स का यदि आप इस्तेमाल करते हैं तो उससे हमारे नोट्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं और काफ़ी पढ़ने में हमें इंटरेस्टिंग लगता है, हमें काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट आता है उन्हें पढ़ने में और उससे हमारे नोट्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हमें दिखते हैं, जिसकी वजह से हमें उनको बार बार पढ़ने का मन करता है स्टूडेंट्स। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलती हूँ नई वीडियो में नए कंटेंट के साथ। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा ये वीडियो आपको कैसी लगी। Thank you for watching this video.